Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे टूटी फ्रूटी। ये देखिए, बिल्कुल मार्केट जैसी और खाने में बहुत ही TASTY. इसे मैंने दो कलर्स में बनाए। ये देखिए, एक तो ये Orange और एक येलो। ये दो कलर्स में मैंने इसे बनाया है। आप कोई भी घर पे आपके कलर, फ़ूड कलर अवेलेबल हो तो आप इसे आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने ये तरबूज के वाटरमेलन के छिलके लिए, जिन्हें हम बेकार समझ के फेंक देते हैं, तो अब हम इसका छिलका उतार के इसे छोटे छोटे चौकोर पीसेस में, स्क्वायर पीसेस में काट लेंगे। इस तरह से छील लेते हैं पतला सा, और इसका ये छिलका भी हम पतला सा यूँ छील कर इस तरह से छील लेंगे और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे हम। इस तरह से छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे हम। हमने इन्हें स्क्वायर शेप में काटना है, इस तरह से रख के यूँ छोटे छोटे पीसेस कर लें इसके। ये बहुत ही TASTY बनती है, आप इसे ज़रूर घर पे ट्राई करें। आप इसे कस्टर्ड, आइसक्रीम्स, शेक्स किसी पे भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैं सारे काट लूँगी। जब तक हम ये काट रहे हैं तब तक हम गैस पर एक पैन रखेंगे। इसमें दो तीन गिलास पानी के बॉयल करेंगे। हम ये जो पीसेस काट रहे हैं, हमने इन्हें थोड़ा सा बॉयल करना है ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। ये देखिए, पानी बहुत गर्म हो चुका है। अब हम ये जो पीसेस हमने छोटे छोटे काटे हैं, इन्हें हम इसमें डाल के पाँच मिनट तक बॉयल करेंगे ताकि ये थोड़े से ट्रांसपेरेंट हो जाएं और थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। हमने इसे फिफ्टी परसेंट तक ही कुक करना है और थोड़ा सा यूँ ढक्कन दे देंगे, पूरा कवर ना करें इसे। ये देखिए, दो तीन मिनट हो चुके हैं इसे बॉयल होते हुए। एक दो मिनट और हम इसे अच्छे से बॉयल कर लेंगे ताकि ये थोड़े सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, काफ़ी ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं और सॉफ्ट भी हो गए हैं। अब हम इसे एक बर्तन में स्ट्रेनर लगा के स्ट्रेन कर लेंगे, इसका पानी निकाल देंगे। इस तरह से आप भी इसे छान लें, इस तरह से एक छलनी की मदद से इस तरह से। ये देखिए कितने सॉफ्ट हो गए और इनका कलर भी चेंज हो गया है। बस हमने इन्हें इतना ही पकाना था। अब हम गैस पर एक पतीला रखेंगे इसकी चाशनी बनाने के लिए। इसमें मैं एक कटोरी चीनी की डाल दूंगी। आप चीनी की क्वांटिटी जितने आपने टूटी फ्रूटी बनानी है उसके अकॉर्डिंग लें। तो ये मैंने एक कटोरी ली है। अब मैं इसमें डेढ़ कटोरी पानी की डाल दूंगी। ये देखिए, एक कटोरी पानी की डाल दी मैंने।
आधी कटोरी और डाल दूँगी मैं इसमें पानी की। इसे दो तीन मिनट तक हम यूँ पका लेंगे, हिलाते हुए चीनी को मेल्ट कर लेंगे। ये देखिए, चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें ये देखिए, एक चौथाई चम्मच वनीला एसेंस डाल देंगे ताकि इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। आप कोई भी एसेंस यूज़ कर सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा टूटी फ्रूटी में। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ये जो हमने बॉयल करके रखे हैं पीसेस, इन्हें डाल देंगे इसमें और इन्हें हम 10 मिनट तक इसी चाशनी में पकाएँगे। ये चाशनी जब तक थोड़ी हल्की सी चिपचिपी ना हो जाए, हमने इसकी एक तार नहीं बनानी है। बस इतना ही पकाना है जितने कि थोड़े ये थिक सी हो जाए, चिपचिपी सी हो जाए। गुलाब जामुन की जैसी चाशनी हम बनाते हैं उस तरह की। ये देखिए, अब ये रेडी है। अब हम इसे बाउल में निकाल लेते हैं। हम इन्हें दो तीन बाउल्स में निकाल लेंगे और इनमें अब हम फूड कलर डालेंगे ताकि ये थोड़ी कलरफुल सी बन जाए। इस तरह से आपके पास जितने फूड कलर्स हैं आप उतने बाउल्स में इन्हें निकाल लें। ये देखिए, इस तरह से मैंने तीन बाउल्स में निकाल लिया है। तो अब हम इसमें फूड कलर डालेंगे। ये देखिए, इसमें एक चौथाई चम्मच मैं ये ऑरेंज फूड कलर केसरी रंग है, ये डाल दूँगी। ये होममेड फूड कलर है। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए, इसमें भी मैं यही डाल दूँगी। ये घर पे बनाना बहुत ही आसान है। और इसमें मैं येलो फूड कलर डाल दूँगी। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बढ़िया सा कलर आ जाए हमारी टूटी फ्रूटी में। ग्रीन कलर बनाना भी बहुत ही आसान है। अभी मेरे पास ग्रीन कलर अवेलेबल नहीं है तो मैं ये दो ही कलर यूज़ करूँगी, एक येलो और ये ऑरेंज। अब हम इन्हें दो दो घंटे तक कम से कम छोड़ देंगे इसी तरह ताकि इसमें अच्छे से कलर आ जाए टूटी फ्रूटी में। ये देखिए, दो घंटे हो चुके हैं। अब हम एक बर्तन में एक स्ट्रेनर लगा लेंगे, इस तरह की बड़ी छलनी लगा लें और इसका ये जो चाशनी वाला पानी और कलर वाला है इसे हम छान लेंगे अच्छे से, क्योंकि अब हम इसे टूटी फ्रूटी को अब हम सुखाएँगे इस तरह से। अगर आप अलग-अलग कलर्स रखना चाहते हैं तो आप इसे निकाल लें एक प्लेट में और फिर दूसरा रंग इसमें छान लें स्ट्रेनर में इस तरह से।
मैंने ये मिक्स करनी है तो मैं एक ही छलनी में इसे अच्छे से छान लूँगी। इसके पानी को अच्छे से निकाल देंगे ताकि ये थोड़ी ड्राई हो जाए। ये देखिए, ये जो नीचे इसका चाशनी बची है, इसे आप फेंके ना, इसे किसी शरबत में यूज़ कर सकते हैं आप। अब हम एक प्लेट में ये टिश्यू पेपर निकाल के इसे निकाल लेंगे क्योंकि हमने अब इसे सुखाना है। आप चाहें तो फ़ैन के नीचे इसे चार पाँच घंटे के लिए सुखा सकते हैं या एक दिन तेज़ धूप में आप इसे अच्छे से सुखा लें। तो मैं इसे तेज़ धूप में एक दिन पूरा सुखाऊँगी, फिर मैं आपको इसे दिखाऊँगी कि ये कैसी बनी है। ये देखिए, मैंने इसे एक दिन तेज़ धूप में अच्छे से सुखा लिया है और ये टूटी फ्रूटी हमारी तैयार है, बहुत ही बढ़िया। इसे आप चाहे केस, केक पे डालें या कस्टर्ड में डालें या आइसक्रीम में डालें, बहुत ही TASTY बनती है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। Thanks for watching.